नमस्कार, बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं Jyotish Zara Hat Ke, आपके साथ मैं हूं आपका astrofriend santosh santoshi. देवगुरु बृहस्पति 22 अप्रैल 2023 को मेष राशि में राहु के साथ युत होकर बैठ जाएंगे। मेष में जहां पहले से ही राहु है, लगभग 20-25 दिन तक देवगुरु को सूर्यदेव का भी साथ मिलेगा। क्या असर पड़ेगा मेष से लेकर मीन तक हर राशि पर, आइए इसकी चर्चा कर लेते हैं। ये बड़ा परिवर्तन है, महापरिवर्तन है, मेजर परिवर्तन है। अश्विनी नक्षत्र केतु के नक्षत्र में देवगुरु का संचरण रहेगा और केतु से दृष्ट भी रहेंगे। बहुत ज़्यादा डरने की आवश्यकता नहीं है। हालांकि चांडाल दोष के विषय में हमने अपने पिछले कार्यक्रम में बता दिया है कि आप उससे बचा कैसे जा सकता है, बच सक-, कैसे सकते हैं, सकारात्मक सोच कैसे विकसित कर सकते हैं, लेकिन राशिगत तरीके से आइए फल पर चर्चा कर लेते हैं। मेष राशि, आपकी ही राशि में होने वाला यह परिवर्तन कई प्रकार से आपके दिमागी स्थिति को डिस्टर्ब कर सकता है। सूर्य संभालने का प्रयास करेंगे, बृहस्पति संभालने का प्रयास करेंगे, लेकिन ग्रहण दोष और चांडाल दोष दोनों मिलकर के परेशानियां पैदा कर सकते हैं। सोच समझ करके फैसले लेने होंगे। दाम्पत्य जीवन में दिक्कतें आ सकती हैं, लेकिन विद्या आदि में विद्यार्थियों के लिए विशेष लाभ के अवसर बन सकते हैं। यात्रा से विशेष लाभ होगा। देवगुरु की महाकृपा आप पर बनी रहेगी। वृषभ राशि, आपके लिए ये परिवर्तन द्वितीय भाव में है, माफ़ कीजिएगा बारहवें भाव में ये परिवर्तन है। बृहस्पति देव आए हैं। वृषभ राशि के लिए बृहस्पति अकारक रहते हैं, लिहाजा बहुत ज़्यादा अंतर नहीं आएगा। अनावश्यक खर्च बढ़ जाएंगे, लाभ भाव प्रभावित होगा, बाहरी लोगों से कुछ मनमुटाव की संभावना बनेगी और पैसा आपका कहीं ब्लॉक हो जाएगा। लव अफेयर में ब्रेकअप होगा, शादी विवाह टूट सकता है, संतान को लेकर के कुछ गलत फैसले हो सकते हैं, बच्चे की वजह से आप परेशान हो सकते हैं। मिथुन राशि, लाभ स्थान पर यह योग बन रहा है, देवगुरु बृहस्पति आ रहे हैं और सबसे बड़ी बात कि सप्तमेश होकर के आ रहे हैं। पति पत्नी के बीच तनाव बढ़ सकता है, अलगाव के चांसेस बढ़ सकते हैं, मिसकैरेजेस हो सकते हैं, मानसिक तनाव बढ़ सकता है, कई प्रकार का दोष पैदा हो सकता है, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर के चांसेस बन सकते हैं, क्षति हो सकती। क्षति किस प्रकार की? सम्मान की, अपमानित होना पड़ सकता है। पंचम से सप्तम में रहेगा भैया, सावधान रहने की आवश्यकता है। कर्क राशि, दसम में देवगुरु बृहस्पति की स्थिति है ये, और षष्ठेश होकर के आए हैं। गुप्त दुश्मन फनफना करके आगे आएंगे। कलीग्स के साथ कुछ दिक्कतें बढ़ेंगी। पैतृक संपत्ति विवाद बढ़ सकता है। मानसिक उद्वेग आएगा। पिता के साथ स्वास्थ्य को लेकर के पिता के कुछ विशेष खर्च बढ़ेगा। राजपक्ष से कुछ मनमुटाव की संभावना रहेगी। काम में मन कम लगेगा। विदेश में रह रहे लोगों को विशेष लाभ होगा। सिंह राशि, सूर्य पहले से ही पीड़ित थे, बृहस्पति भी आ गए हैं और ये परिवर्तन सिंह राशि वालों के लिए नाइन्थ हाउस में है। नाइन्थ हाउस में देवगुरु बृहस्पति का यह परिवर्तन कुछ स्पेशल होने जा रहा है, क्योंकि बृहस्पति इस भाव के नैसर्गिक कारक होते हैं। धार्मिकता की अभिवृद्धि होगी, रुके कार्य गतिमान होंगे, मानसिक तनाव खत्म होगा, यात्रा से विशेष लाभ होगा और मंत्र जाप से विशेष लाभ होगा। कन्या राशि, अष्टम भाव में यह योग बन रहा है। लीवर की प्रॉब्लम, आंखों की समस्या, गुप्त रोग की समस्या, पेट की दिक्कत, गुप्त शत्रु बढ़ जाएंगे। कुटुंब सुख की कमी, कुटुंब सुख का नाश, सेकंड हाउस पर दृष्टि, अनावश्यक धन का खर्च, अपना ही धन कहीं ब्लॉक होना। तुला राशि, सप्तम भाव में यह चांडाल दोष बन रहा है। पति पत्नी में धम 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 चलेगा। सप्तम भाव में बन रहा तुला वालों के लिए बहुत बुरी स्थिति है। मैं पहले ही बता दिया, बहुत बुरी स्थिति है। सोच समझ करके फैसला लेना होगा। कुछ न कुछ दिक्कत उठापटक अच्छी खासी हो सकती है। तुला राशि वालों को अचानक से एक दूसरे के प्रति अविश्वास बढ़ जाएगा। नौकरी हाथ से जा सकती है। मैरिड लाइफ में उतार चढ़ाव हो सकता है। अचानक से कुछ समस्याएं बढ़ सकती हैं। वृश्चिक राशि, छठे भाव में यह योग बन रहा है वृश्चिक राशि वालों के लिए। ऐसी स्थिति में आपके लिए ठीक स्थिति रहेगी। अपने बुद्धि बल से आप गुप्त शत्रुओं पर हावी रहेंगे। आपके ऊपर आपके शत्रु कुछ कर नहीं पाएंगे। रुके धन की प्राप्ति होगी, अधूरे कार्य पूरे हो जाएंगे, मानसिक शांति मिलेगी और सबसे बड़ी बात, धन की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। धनु राशि, पंचम भाव में यह बृहस्पति का परिवर्तन है। आपके लिए यह परिवर्तन बहुत अच्छा रहेगा। हाँ, अक्टूबर तक थोड़ा सा उतार चढ़ाव, ये सारा खेल राहु बिगाड़ेगा, अदरवाइज सब कुछ बहुत अच्छा है। नए लोगों से मुलाकात होगी, नए अफेयर शुरू हो सकते हैं। ब्रेकअप था तो आप उससे मूव ऑन कर लेंगे, मन प्रसन्न रहेगा और यह प्रसन्नता आपके आत्मबल को बढ़ाएगा और सब कुछ बहुत सकारात्मक होगा।
मकर राशि चौथे भाव में यह परिवर्तन हो रहा है। मकान आदि से संबंधित विवाद समाप्त हो जाएंगे। नए मकानों में अक्टूबर तक निवेश मत करिएगा, समस्याएं गंभीर हो सकती हैं। आपके लिए ये स्थिति कहीं से भी ठीक नहीं है। बहुत कुछ सोच समझकर फैसला लेना पड़ेगा, अन्यथा ये चीज़ें आपके लिए गड़बड़ कर सकती हैं। कुंभ राशि तृतीय भाव में यह योग बन रहा है, लिहाजा पराक्रम बढ़ा देगा, मेहनत बढ़ा देगा। गोचर का थर्ड हाउस आपके लिए यात्रा से लाभ देगा, नई नौकरी की संभावनाएं बनेंगी। कुछ विवाद भाई बहन और व्यक्तिगत रिश्तों में संभव है। वाणी पर अंकुश रखिएगा और सावधानी से काम करिएगा। कुंभ राशि थर्ड हाउस हुआ और मीन राशि सेकेंड हाउस। आपके लिए द्वितीय भाव में यह परिवर्तन कुटुंब में सदस्यों की संख्या तो बढ़ाता है, सकारात्मक पक्ष यही रहेगा। परिवार में नए लोगों का आगमन रहेगा, लेकिन धन में सेंध लगेगा। कुछ पुलिस केस, मुकदमा, कोर्ट कचहरी के विवाद पैदा हो सकते हैं। पति पत्नी के बीच में कुछ विवाद हो सकता है। मानसिक तनाव और त्रास बढ़ सकता है। अब आप सब के लिए उपाय क्या है, ये हमने पिछले वीडियो में भी डाला था, इसमें फिर बता दे रहे हैं। गौ सेवा करना है, भगवान श्री हरि विष्णु के मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का अक्टूबर तक अथाह जाप करिए। इस मंत्र को अपनी दैनिक पूजा में बढ़ा लीजिए। कर रहे हैं तो बहुत अच्छा। सात्विक आहार ग्रहण करें, व्यवस्थित जीवन शैली रखें, अनुशासित जीवन शैली रखें, आपके लिए बहुत सकारात्मक और शुभ होगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, हमें अनुमति दीजिएगा, अपना बहुत ख्याल रखें। देवगुरु बृहस्पति की कृपा आप सब पर। नमस्कार।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi ji ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग-अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रहदीप, व्यापार के लिए बुध ग्रहदीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रहदीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रहदीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रहदीप। दीप एक, खुशियां अनेक।